गुणा के चरण चार में स्वागत है। आइए कुछ सवाल हल करें। मान लो दो सौ पैंतीस मैं दो रंगों का प्रयोग करूँगा। गुणा सैतालीस करते हैं। हम इस सात को लेते हैं और 235 से गुणा करेंगे। तो सात गुणा पाँच हुए पैंतीस, सात गुणा तीन है इक्कीस, जमा तीन हासिल लिए, ये हुए चौबीस, सात गुणा दो हुए चौदह, हमने दो हासिल जोड़े, अब ये हुए सोलह तो हमने सात का गुणा पूरा किया। अब हम ये चार लेते हैं, ये चार दहाई के स्थान पर है, इसलिए हम यहाँ शून्य रखते हैं। आप ऐसे मान सकते हैं कि हम 235 को 40 से गुणा कर रहे हैं, न कि चार के साथ, इसलिए हमने वहाँ शून्य लगाया। लेकिन जब आप वहाँ शून्य रखते हैं तो आप इसे केवल चार के तौर पर ले सकते हैं। तो चार गुणा पाँच हुए बीस। हमने जो पहले किया है उसे अनदेखा करते हैं। चार गुणा तीन है बारह, जमा दो हमने हासिल लिए, ये हुए चौदह। चार गुणा दो हुए आठ, जमा एक हासिल लिए, ये है नौ। अब सभी को जोड़ते हैं। पाँच जमा शून्य है पाँच, चार जमा शून्य है चार, छह जमा चार हुए दस, एक हासिल ले जाते हैं। अब एक जमा एक जमा नौ हुए ग्यारह तो उत्तर हुआ ग्यारह हजार पैंतालीस। आइए एक और सवाल हल करें। मान लो हमारे पास है आठ सौ तिहत्तर। मैं यहाँ संख्या ऊपर लिख रहा हूँ, ध्यान दीजिए। आठ सौ तिहत्तर गुणा कोई भी बड़ी संख्या जैसे नब्बे, मैं इसे अलग रंग में लिखता हूँ ताकि जो मैं बता रहा हूँ वो आसानी से समझ आए। तो गुणा सतानवे, नहीं सात पहले प्रयोग किया है, अठानवे लेते हैं। जैसा हमने पहले किया, पहले इकाई के स्थान पर जाते हैं जहाँ आठ है, हम इस आठ को आठ सौ तिहत्तर से गुणा करते हैं। इस तरह आठ गुणा तीन है चौबीस, हासिल दो ले जाते हैं। आठ गुणा सात है छप्पन, जमा हासिल दो लिए हुए अट्ठावन, पाँच हासिल ले जाते हैं। आठ गुणा आठ है चौंसठ, जमा पाँच हासिल लिए, ये हुए उनहत्तर। हमने आठ का गुणा पूरा किया। अब हमें नौ का गुणा करना है।
या कह सकते हैं कि हम 873 को 90 से गुणा कर रहे हैं। किसी संख्या को 90 से गुणा करना उसी तरह है जैसे उसे 9 से गुणा करके बाद में शून्य लगा दें। इसलिए मैंने यहाँ शून्य लिखा। हमने जो पहले किया है उसे हटा देते हैं। नौ गुणा तीन होंगे, नौ गुणा तीन है सत्ताईस, हासिल दो ले जाते हैं। नौ गुणा सात है तिरसठ, जमा दो हासिल लिए, ये हुए पैंसठ। छह हासिल ले जाते हैं। नौ गुणा आठ है बहत्तर, जमा छह हासिल लिए, ये हुए अठहत्तर। और अब सभी को जोड़ते हैं। चार जमा शून्य है चार, आठ जमा सात है पंद्रह, एक जमा नौ जमा पाँच हुए पंद्रह, एक जमा छह जमा आठ भी हुए पंद्रह और एक जमा सात है आठ। इस तरह शायद उत्तर होगा पिचासी हज़ार पाँच सौ चौवन। मेरे पास कैलकुलेटर नहीं है, शायद मैंने कोई गलती नहीं की है। आइए एक और सवाल करें। मेरे विचार में यह हमें लक्ष्य तक पहुंचाएगा। अब मैं जो सवाल कर रहा हूँ, आप इसे चरण पाँच के सवाल के रूप में भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं असल में तीन अंकों की दो संख्याओं का गुणा कर रहा हूँ। लेकिन ये उसी तरह है और उम्मीद है कि आप तरीके को समझेंगे। मान लो दो सौ चौंतीस गुणा, अब इसे तीन रंगों में लिखूँगा। मान लो 600, ये रहा चार और ये तीन गुणा 643 करने हैं। पहले हम इकाई के स्थान पर तीन का गुणा करते हैं। हम कहेंगे तीन गुणा दो सौ चौंतीस। अच्छा तो तीन गुणा चार है बारह, एक हासिल ले जाते हैं। तीन गुणा तीन है नौ, जमा एक करें, ये दस हुए, एक हासिल ले जाते हैं। तीन गुणा दो है छः, जमा एक, ये सात हुए। इस तरह हमने इसे पूरा किया। शायद मुझसे कोई गलती हुई है, देखते हैं। तीन गुणा चार है बारह। ओ, ये सही है, मैं खुद चकरा गया था। ठीक है, अब हम चार या चालीस का गुणा करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि यह चालीस है और दहाई के स्थान पर है, हम यहाँ शून्य रखते हैं। देखें, चार गुणा चार, ऊपर किए गए काम को साफ कर देते हैं। चार गुणा चार हुए सोलह, एक हासिल ले जाते हैं। चार गुणा तीन है बारह, एक जोड़ते हैं तो ये हुए तेरह। चार गुणा दो है आठ, जमा एक, ये हुए नौ। इस तरह आप जो भी माने हमने चार या चालीस से गुणा पूरा किया। अब छह या छह सौ से गुणा करते हैं। चूंकि यह छह सैकड़ा है, हमने यहाँ दो शून्य रखे हैं और इसे छह की तरह लेते हैं। हमने जो पहले किया है उसे हटा देते हैं। छह गुणा चार है चौबीस, दो हासिल ले जाते हैं। छह गुणा तीन है अट्ठारह, जमा दो हुए बीस, दो हासिल ले जाते हैं। छह गुणा दो है बारह, जमा दो हुए चौदह।
अब सभी को जोड़ते हैं। यहाँ दो, ये छः, सात जमा तीन है दस, जमा चार हुए चौदह, एक हासिल ले जाते हैं, एक जमा नौ है दस, एक हासिल ले जाते हैं, ये पाँच है, ये एक है। उम्मीद है कि आप देख पा रहे हैं, शायद ये स्क्रीन से बाहर नहीं है। अब उत्तर हुआ एक लाख पचास हज़ार चार सौ बासठ। मेरा विचार है कि अब आप चरण चार के गुणा के सवाल हल करने के लिए तैयार हैं।